अब जीवन में उतार चड़हव तो आते ही रहते हैं और बदलाव तो प्रकती का नियम है कभी जीवन में खुशिया तो कभी दुख ये तो लगा ही रहता है बस इनसे कभी भी घबराने की जरुत नहीं है और जोतिश में इसका कारण ग्रहों की चाल को बताये जाता है अब जोतिश के ग्याता ऐसा बता रहे हैं कि 11, 12 और 13 तारीख को कुछ राश्यों को बहुत बड़ी खुश खबरी अब मिल सकती है माता लक्षमी की किरपा से इनके जीवन में अब खुशियों का आगमन होने वाला है और अब इनके छोटे छोटे प्रयास भी सफल होंगे और इन लोगों को उन्नती के मार्ग पड़ ले जाएंगे बता दे आपको आप लोगों को घर में सबसे जादा सहयोग आपके छोटे भाई करने वाले हैं जिसकी वज़ल से आपका मन प्रसन रहेगा रोजकार की तलाश कर रहे हैं तो आपको अब रोजकार मिलने वाला है विद्ध्यारती जो विद्ध्यारती वर्ग है वो अगर किसी परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो अब उस परिक्षा में भी उन्हें सफलता मिलने वाली है उसी के साथ आपको अपनी सेहत का खास खयाल रखना है क्योंकि आपकी सेहत बिगरने के संकीत नजर आ रहे हैं और आने वाले समय में आपको काम्याबी मिलने वाली है आर्थिक स्तिती में सुधार आने की योग बन रहे हैं आपके कुण्डी में ग्रहों की स्थिती अच्छी रहने वाली है जिसका आपको हर शेत्र में अब लाभ मिलने वाला है आपके द्वारा बनाई गई हर योजना अब सफल हो जाएगी चली बताते हैं आपको उन राश्यों के बार में जिनके आपने दिक्रिक कर रहे थी तो उन राश्या है तुला, व्रिश्चिक, कुम्ब और कन्या इसी तरह रोजान अपनी राज्शियों के बारे में जानने के लिए देखते रहे हमारा चानल और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने हैं